आपको सबसे पहले इसी का सेवन करना चाहिए ताकि ये भोजन के प्रवाह को आसान बना दे। आज पेट का कैंसर, आंत का कैंसर बहुत ज्यादा हो रहा है। ये घटना बहुत कम होगी। ये सिस्टम के भीतर आभा को बढ़ाता है।
जोधपुर से सोनिया कहती हैं कि पारंपरिक रूप से घी हमारे भोजन का एक अभिन्न अंग रहा है, पर हमारी सुस्त जीवन शैली को देखते हुए क्या इसे हमारे भोजन में शामिल करना समझदारी है या हमें इसे छोड़ देना चाहिए?
अब घी में कई उपयोगी चीजें हैं। वो जोधपुर से आती हैं, जो वास्तव में रेतीली भूमि है। ऐसी जगह में घी बहुत बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर घी में ये क्षमता है, आमतौर पर हमें इसे समझना चाहिए।
Because uh, uh, ghee has this capability. Normally we must understand that today we are mixing it things, ghee and sugar, ghee and everything.
आज हम इसे कई सारी चीजों के साथ मिला रहे हैं, घी और चीनी, घी और कार्बोहाइड्रेट और सब कुछ।
Otherwise, generally, traditionally, ghee was always eaten as the first meal.
आमतौर पर पारंपरिक रूप से घी को पहले निवाले के रूप में खाया जाता था।
The idea is, uh, she comes from Jodhpur and uh, ghee.
विचार ये है कि वे जोधपुर से आती हैं और अगर वे दाल बाटी खाती हैं,
Yeah.
Well, it's soaked, soaked in ghee. <laughs>
घी में डूबी हुई इस दाल बाटी को आप घी के अलावा और किसी तरीके से नहीं खा सकते।
There is no way you're going to eat this dal ghee, it has to be soaked in ghee.
इसे घी में सराबोर करना होता है, क्योंकि अनाज का रूखापन ही इतना है कि घी के बिना उस चीज का शरीर से गुजरना बहुत मुश्किल है।
The roughage uh, cereal is such, without ghee, it's the thing to go through. And the idea of eating
और घी के साथ पहला निवाला खाने का विचार यह है कि घी एक चिकनाई वाला पदार्थ है जो पूरी आहार नली को चिकनाई देता है।
ghee is a lubricant which lubricates the entire digestion organ. The first thing you consume uh, facilitates the
आपको सबसे पहले इसे ही खाना चाहिए ताकि ये भोजन के प्रवाह को आसान बना दे। और भारत में एक कारण यह भी है कि कई तरीकों से मिर्च भारत का मिजाज है, ठीक है?
And also there is a factor in India, uh, you know, in many ways, chili
<laughs> So,
तो खास तौर से राजस्थान में मिर्च,
especially
uh, hmm, you know, because uh,
क्योंकि अगर एक ऊंट भी खाता है तो ये स्वादिष्ट होना चाहिए।
so it is really
तो वहां सच में सच में मिर्च पर बहुत जोर दिया जाता है।
really heavy on chili. When you eat uh, very spicy, it's very good to coat your with ghee before you consume that.
जब आप बहुत मसालेदार भोजन खाते हैं तो उसे खाने से पहले आपके भोजन मार्ग पर घी की परत चढ़ाना बहुत अच्छा है।
In Andhra Pradesh, in uh, in uh, various other places, wherever there is very hot spicy food, eating ghee has been a part of the tradition.
आंध्र प्रदेश में, राजस्थान में, दूसरी कई जगहों पर जहां कहीं भी बहुत गर्म मसालेदार भोजन होता है, वहां घी खाना भारतीय परंपरा का एक हिस्सा रहा है।
Keeping that aside, the importance of ghee keeps the alimentary canal clean.
उसे अलग रख दें तो घी का महत्व यह है कि यह आहार नली को साफ रखता है।
See, one important aspect of being physiologically and psychologically healthy is
देखिए, शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रहने का एक जरूरी पहलू यह है कि आपका पेट साफ रहना चाहिए। अगर आप किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर या एक सिद्ध वैद्य के पास जाते हैं, अगर आप ये भी कहते हैं कि आप मानसिक रूप से परेशान हैं, तो वे आपके साथ पहली चीज, आपको रात में नींद नहीं आती, सबसे पहले वे आपकी सफाई करेंगे, क्योंकि इन सभी चीजों के लिए साफ पेट का होना बहुत जरूरी है।
if you go to an Ayurvedic doctor or a Siddha Vaidya, you have any kind of problem, even if you say you're mentally first thing that they'll do you, you are sleepless nights, first thing they'll do to you is to brush you. Because a clean colon is vital for all these things. So one who consumes ghee in a…
तो जो व्यक्ति घी का उचित तरीके से सेवन करता है, उसका पेट हमेशा साफ रहेगा क्योंकि वहां कुछ नहीं चिपकता, वहां कुछ भी लंबे समय तक नहीं ठहरता।
in a proper manner
Today, colon cancer, intestinal cancer are becoming so big
आज पेट का कैंसर, आंत का कैंसर बहुत ज्यादा हो रहा है। ऐसा नहीं है कि आप इसे पूरी तरह रोक सकते हैं, पर अगर एक निश्चित मात्रा में घी का सेवन किया जाए तो ये घटना बहुत कम होगी।
and the ghee must be of the right quality. I don't know what
और घी सही गुणवत्ता का ही होना चाहिए। मुझे नहीं पता आज लोग कौन सा व्यावसायिक घी खा रहे हैं, पर अगर इसे उचित तरीके से गाय या भैंस के दूध से बनाया जाए तो इसके कई महत्वपूर्ण फायदे हैं। एक खास फायदा है कि आप कह रहे हैं कि ये एक आयुर्वेदिक सम्मेलन है। मेरे ख्याल से मैं ऐसा कहने की स्वतंत्रता ले सकता हूं। ये सिस्टम के भीतर आभा को बढ़ाता है।
in the system.
कोशिकीय आभा ऊंची उठेगी
And you will have a
और आपका सिस्टम ज्यादा जीवंत हो उठेगा, जो कि लोगों के साथ आपके व्यवहार में प्रकट होगा। ये सिर्फ घी खाने की वजह से नहीं है। अगर आप घी और कार्बोहाइड्रेट, घी और चीनी एक साथ खाते हैं तो ये फैट के रूप में जम जाता है। पर अगर आप सिर्फ घी खाते हैं या भोजन के पहले निवाले के साथ थोड़ा घी खाते हैं तो ये चिकनाई के रूप में ज्यादा काम करता है। जब घी अकेला शरीर में जाता है तो उसे पचाने की शरीर की क्षमता बहुत कम हो जाती है, पर जब ये किसी चीज के साथ मिलकर शरीर में जाता है तो ये फैट इकट्ठा करता है। तो सुस्त जीवन के लिए आपके सवाल में सुस्त जीवन का मुद्दा था, जो तभी होता है जब आप उसे चीनी और कार्बोहाइड्रेट के साथ मिलाते हैं, वरना घी आपको किसी भी तरह मोटा नहीं करता। ये आहार नली में एक चिकनाई वाले पदार्थ के रूप में ज्यादा काम करता है।